ईरान युद्ध के टेंशन के बीच तुर्की के राष्ट्रपति ने netanyahu को नई धमकी दे दी है। प्रेसिडेंट एर्दोआन ने इज़राइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्द एक्शन लेने का ऐलान किया है। अल्बानिया दौरे पर पहुंचे एर्दोआन की तरह ईरान भी अब अरब देशों की गोलबंदी में जुटा हुआ है। इस बीच Saudi crown prince Mohammed bin Salman की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है।
लेबनान की तरफ से हिजबुल्लाह द्वारा दागे गए मिसाइल और रॉकेट लगातार इज़राइल को परेशान कर रहे हैं। कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं, उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते। कई सारी कब्रें यहाँ पर देखिए तबाह हो गई हैं। एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वजह से तबाही का जो मंजर है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए।
जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है, जैसे जैसे रॉकेट की बौछार से तेल अवीव की शक्ल बदल रही है, उतनी ही तेजी से खाड़ी में खेमे बदल रहे हैं। इज़राइल के खिलाफ मोस्ट पावरफुल ग्रुप बन रहा है। इस ग्रुप में होड़ ये लगी है कि जल्द से जल्द ईरान से दोस्ती की जाए और इज़राइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए। कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इज़राइल की टेंशन बढ़ा दी है। तस्वीर नंबर 1 देखिए, जहां तुर्की नेवी का शिप लेबनान में एंट्री कर रहा है। शिप पर तुर्की के किलर कमांडो एक्शन मोड में दिख रहे हैं। दूसरी तस्वीर अल्बानिया से आई है, जहां प्रेसिडेंट अर्दोआन इज़राइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुंचे हैं। तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इज़राइल और अमेरिका दोनों को थर्रा दिया है। सऊदी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सलमान से ईरान के विदेश मंत्री की मुलाकात ने अरब वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहर लगा दी है। वॉर जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिश इन तस्वीरों में है। तेहरान में जल रहे इज़राइल और अमेरिका के झंडे क्या कह रहे हैं? क्या ईरान ने सऊदी अरब को साध लिया है? क्या खाड़ी के सभी पावरफुल नेशन पर खामेनेई की अपील असर कर गई है? Saudi crown prince Mohammed bin Salman और ईरान के विदेश मंत्री अब्बास अराघची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है। प्रिंस सलमान ने ईरान के विदेश मंत्री से वॉर टेंशन कम करने का वादा भी किया है। सऊदी प्रिंस से मीटिंग के बाद ईरान के विदेश मंत्री कतर का दौरा करेंगे। खाड़ी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क सऊदी अरब और कतर को माना जाता है। अगर ये दोनों देश ईरान के खेमे में गए तो इज़राइल का बचना मुश्किल होगा। वजह यह भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ल्ड में फूट डालकर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है।
İsrail mezalimi görüşmemizin öncelikli gündem maddeleri arasında yer aldı. Netanyahu hükümetinin bölgesel kapsamının ötesinde artık küresel düzeni tehdit eder hale gelen saldırganlıkları hakkındaki görüşlerimizi paylaştık.
उधर डिप्लोमेसी फ्रंट पर इज़राइल जैसे जैसे ट्रैप में फंसता दिख रहा है, उतना ही वॉर जोन में उसे झटके लग रहे हैं। इज़राइल की धरती थर्रा रही है। इज़राइल के आसमान में बारूद का बवंडर उठ रहा है। कभी रॉकेट अटैक तो कभी ड्रोन से मिसाइलें फट रही। इज़राइल के चप्पे चप्पे पर दुश्मनों के धमाके की छाप दिखाई देने लगी है। लेबनान से लगी इज़राइल के सरहदी शहरों में अब किसी को सलामत होने की गारंटी नहीं है।
मैं इस वक्त इज़राइल लेबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गांव में हूं, जहां 8 अक्टूबर को दोपहर 1 बजे एक साथ कई दर्जन रॉकेट से हिजबुल्लाह ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गांव में जो घर है उनकी दीवारों पर देख सकते हैं। छोटे छोटे छेद यहां पर हुए हैं। हालांकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर। ये देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वजह से दीवारें काली पड़ गई हैं। अगर
हिजबुल्लाह के हमले में इज़राइल को भारी नुकसान हुआ है। आईडीएफ के top कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने ढेर कर दिया है। हिजबुल्लाह ने netanyahu आर्मी के बड़े ऑफिसर को मारकर दहला दिया है। इज़राइल फोर्सेस की एलन ब्रिगेड की 5030वीं बटालियन के सार्जेंट मेजर रोनी गनीजाते हिजबुल्लाह के हमले में मारे गए हैं। 36 साल के मेजर गनीजाते लेबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ जमीनी हमले में मारे गए हैं। ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्लाह ने इज़राइल के 12 सोल्जर्स को ढेर किया है। अपने अफसर की मौत के बाद इज़राइल ने हिजबुल्लाह के 2 कमांडर मार डाले हैं, जिसमें एक अहमद मुस्तगा अलहाज अली और दूसरा मोहम्मद अली हमदान बताया गया है। हिजबुल्लाह के दोनों top commander anti tank corps के कमांडर थे। दो top कमांडरों की मौत का बदला लेने के लिए हिजबुल्लाह ने इज़राइल के कब्रिस्तानों को भी बारूद से पाट दिया।
यहाँ की धार्मिक मान्यता के मुताबिक उनको भी शांति नहीं है। और आप यहाँ पर देखिए कि ये पूरा कब्रिस्तान टूटा फूटा है। यहाँ पर देखिए ये गवाही दे रही हैं तस्वीरें कि लोग जो हैं वो यहाँ पर अपने प्रियजनों को देखने आ रहे हैं। देखिए जिनको ये खबर पता लगी है कि कब्रिस्तान के ऊपर रॉकेट हमला हुआ है, वो लोग अपने प्रियजनों की देखिए यहाँ पर कब्रें देखने आ रहे हैं। और लोग यहाँ पर लगातार जो अटैक हुआ है रॉकेट से उसको देखने आ रहे हैं।
हिजबुल्लाह फाइटर इज़राइल के किरियात शमोना से आगे बढ़कर अब बैत हिलेल और मयान बारूच तक मार कर रहे हैं। गैलीली में हिजबुल्लाह के रॉकेट के छर्रे से छलनी दीवारें हर जगह देखी जा सकती हैं। हिजबुल्लाह के हमलों में आई तेजी की वजह से रदवान फोर्स के नए कमांडर की तैनाती है। इज़राइल मीडिया के मुताबिक रदवान फोर्स के पूर्व कमांडर हैतम अली तबातबाई को हिजबुल्लाह के मिलिट्री ऑपरेशन का चीफ बनाया गया है। हैतम अली के साथ मिलिट्री लीडरशिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मोहम्मद हैदर को भी सैन्य ऑपरेशन का जिम्मा सौंपा गया है। वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत के बाद हिजबुल्लाह की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम कासिम को बनाया गया है।
नए कमांडरों की यही तिकड़ी netanyahu से नसरल्लाह की मौत का बदला लेगी, लेकिन अमेरिका के रहते ये मुमकिन नजर नहीं आ रहा है। सुपर पावर ने इज़राइल को इतने हथियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्लाह तो क्या, कई देशों के बूते की बात नहीं। ब्राउन यूनिवर्सिटी के कॉस्ट ऑफ वॉर प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्टूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इज़राइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किए हैं। अमेरिकी हथियारों की आपूर्ति में लगभग 57,000 तोपखाने के गोले, तोपों के लिए 36,000 राउंड गोला बारूद, 20,000 M4A1 राइफलें, 14,000 एंटी टैंक मिसाइलें और 8,700 MK82 500 pound बम शामिल हैं। इज़राइल के लड़ाकू जेट हों या फिर डिफेंस सिस्टम, सब के सब सुपर पावर के बजट से चल रहे हैं। इज़राइल के आयरन डोम और David Sling air defence system के लिए अमेरिका ने 4 billion dollar, iron beam laser air defence system के लिए 1.2 बिलियन डॉलर की मदद दी है। अमेरिका ने इज़राइल को 14,100 MK84 unguided 2000 bomb, 3000 joint direct attack munition, dumb to smart bomb transformer kit, 3000 Hellfire missile, 2600 250 pound GBU-39 छोटे बम, 1800 M141 bunker buster bomb, 3500 night vision device, 200 switch blade drone, 100 से ज्यादा स्काईडियो एक्स ड्रोन और 75 जॉइंट लाइट टेक्टिकल व्हीकल भी दिए हैं। इज़राइल को इमरजेंसी डिलीवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है। यानी पूरी दुनिया एक तरफ और इज़राइल एक तरफ। अमेरिका इज़राइल के साथ युद्ध में है, हर तरफ से है, चाहे हथियार हो, चाहे बाहुबल हो, चाहे atom bomb हो। इज़राइल को जिसकी जरूरत होगी सुपर पावर वो देगा, लेकिन युद्ध में कभी भी इज़राइल को झुकने नहीं देगा। अमेरिका की यही गारंटी netanyahu को सभी दुश्मनों से भिड़ने की पावर देती है। सुपर पावर का इज़राइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूद दोनों के लिए जरूरी भी है, वरना बारूद के ढेर पर बैठे इज़राइल को ईरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जलाकर राख कर सकते हैं।
ईरान ने 1 अक्टूबर को इज़राइल पर 200 मिसाइलों से हमले करके सभी को चौंका दिया था। तब से दुनिया भर के वॉर एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचैन हैं कि इज़राइल ईरान से बदला कैसे लेता है। अब लगभग 9 दिन बाद इज़राइल ने ऐसा दावा किया है जो ईरान के ताबूत में आखिरी कील साबित हो सकती है। ईरान पर इज़राइल बहुत बड़ा हमला करने जा रहा है और उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है।
हमले को तैयार इज़राइल, देखते रह जाओगे खामनेई।
1 अक्टूबर 2024 को भले ही ईरान ने इज़राइल पर 200 बैलिस्टिक मिसाइलें दागकर दुनिया को चौंका दिया हो, लेकिन अब ईरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इज़राइल अब ईरान का हाल हिजबुल्लाह और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। इज़राइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भयानक तैयारी चल रही है जिसके बारे में शायद ईरान को पक्के तौर पर पता नहीं है। इज़राइल के प्रधानमंत्री netanyahu ईरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन से 50 मिनट तक बातचीत कर चुके हैं। इधर इज़राइल के रक्षा मंत्री योव गैलेंट ने ईरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडिल ईस्ट में हड़कंप मचाकर रख दिया है। दावा किया जा रहा है कि इज़राइल के इस हमले की भनक मिलने के बाद से ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नींद उड़ गई है। जरा देखिए इज़राइल के रक्षा मंत्री योव गैलेंट ने क्या कहा है। ईरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ। योव गैलेंट ने कहा कि ईरान पर इज़राइल का हमला घातक और सटीक होगा और इस हमले की ईरान को भनक तक नहीं होगी। ईरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ। योव गैलेंट का यह बयान इज़राइल पर ईरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है। सूत्रों की माने तो इज़राइल ईरान के प्रमुख तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है। माना जा रहा है कि हमले ईरान की अर्थव्यवस्था को गहरा नुकसान पहुंचाने के लिए होंगे, क्योंकि ईरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेल क्षेत्र है। इसके अलावा इज़राइल ईरान के परमाणु ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है। 50 मिनट में हुई सीक्रेट डील, उड़ा दो ईरान के एटमी ठिकाने। लगभग 100 घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किए जा रहे हैं कि ईरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमाणु परीक्षण किया है। दावा किया जा रहा है कि इज़राइल ने पिछले 120 घंटे में ईरान में आए भूकंप और परमाणु बम का परीक्षण के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है। इसीलिए बाइडन और netanyahu ने 50 मिनट तक फोन पर बातचीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब ईरान को 200 मिसाइल हमलों का जवाब जबरदस्त तरीके से दिया जाएगा।
התקפות שהאיראנים תקפו אותנו לפני זמן קצר. ההתקפות האלה היו אגרסיביות, אבל ההתקפות האלה נכשלו כי הן לא היו התקפות מדויקות. חיל האוויר לא נפגע, כל המסלולים פועלים.
भले ये कयास लगाए जा रहे थे कि अमेरिका इज़राइल पर दबाव बना चुका है कि वो ईरान के परमाणु ठिकानों को तबाह नहीं करेगा, लेकिन जब से अमेरिका को खुफिया जानकारी मिली है कि ईरान ने भूकंप की आड़ में एटमी परीक्षण ही किया है, तब से अमेरिका अब इज़राइल को उसके एटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी झंडी दे चुका है। ऐसा सूत्रों के जरिए दावे किए जा रहे हैं। अब यह भी जान लीजिए कि ईरान ने 5 अक्टूबर को क्या किया था।
इज़राइल के साथ बढ़ते संघर्ष के बीच 5 अक्टूबर को ईरान के सिमनान प्रांत में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीव्रता का भूकंप दर्ज किया गया। भूकंप का केंद्र कथित तौर पर सतह से लगभग 10 किलोमीटर नीचे और एक ईरानी न्यूक्लियर एनर्जी प्लांट के करीब था। ईरान के सेमनान प्रांत के कावीर रेगिस्तान में ईरान ने परमाणु परीक्षण किया है, ऐसे अब दावे किए जा रहे हैं। भूकंप के समय और परमाणु सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकलें लगाई जा रही हैं कि ईरान ने परमाणु बम का परीक्षण किया है। दावों के मुताबिक भूकंप का केंद्र सतह से लगभग 10 किलोमीटर नीचे और एक ईरानी न्यूक्लियर एनर्जी प्लांट के करीब था। भूकंप के दौरान जिस तरह की लहरें जमीन में उठती हैं, ये लहरें वैसी नहीं थीं, ये लहरें वैसी थीं जैसी न्यूक्लियर विस्फोट के बाद जमीन पर चलती हैं। इसीलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्ट्स और वैज्ञानिक ये दावा कर रहे हैं कि ईरान ने परमाणु परीक्षण किया है। ईरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि ईरान ने atom bomb का टेस्ट किया है। यूनिट 9900 का वॉर प्लान, ईरान पर अदृश्य हमला। ईरान पर इज़राइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है, जिसमें हवा और समुद्र के रास्ते सबसे बड़े भीषण हमले होंगे। 1 अक्टूबर को जब ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइलों से इज़राइल पर हमला किया था, तो उस वक्त ईरान की हाइपरसोनिक मिसाइल फतेह 1 और फतेह 2 ने इजरायली सैन्य ठिकानों को काफी नुकसान पहुंचाया था। उस वक्त इज़राइल का air defence system Iron Dome, Arrow 2, Arrow 3 और डेविड स्लिंग सभी ईरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाए थे। लेकिन इज़राइल के रक्षा मंत्री का साफ कहना है कि ईरान का मिसाइल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं। जरा देखिए इज़राइल डिफेंस फोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षा मंत्री योव गैलेंट क्या कह रहे हैं। खबरों के मुताबिक इज़राइल के रक्षा मंत्री योव गैलेंट ने आईडीएफ की खुफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बातचीत की है। दावा किया गया है कि ईरान पर जबरदस्त हमले का प्लान आईडीएफ की खुफिया यूनिट 9900 ने बनाया है। आईडीएफ की खुफिया यूनिट 9900 ने ईरान में तेल कुएं, एटमी ठिकाने, राष्ट्रपति भवन, खामनेई के घर पर हमले का प्लान बनाया है। इसके अलावा आईडीएफ की खुफिया यूनिट 9900 ने ईरान के top कमांडर पर हमले का प्लान बनाया है, जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इज़राइल पर हमले का नेतृत्व किया था। खबरें यह भी है कि आईडीएफ की खुफिया यूनिट 9900 का वॉर प्लान इतना जबरदस्त है कि इज़राइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इज़राइल अब ईरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि ईरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ।
अब सवाल उठता है कि क्या इज़राइल से 2000 किलोमीटर दूरी पर मौजूद ईरान पर हमला करना इतना आसान होगा, क्योंकि ईरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है। ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्टूबर को दावा कर चुके हैं कि ईरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है। लगभग 5 साल बाद हजारों ईरानियों के बीच में खामनेई ने ऐलान किया कि ये तो अभी इज़राइल ने ईरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है, अगर जरूरत पड़ी तो ईरान इज़राइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है।
گذشته همین ایام تقریبا انجام گرفت، یک حرکت درست منطقی قانونی بین المللی بود و حق با فلسطینی ها بود.
अब ऐसे हालात में सवाल उठता है कि क्या इज़राइल ईरान पर भीषण हमला करने का जोखिम उठा सकता है। इजरायली मीडिया के मुताबिक अगर इज़राइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5 से 10 सालों में इज़राइल का वजूद ही मिट जाएगा, और अगर इज़राइल ईरान को तबाह कर देता है तो इज़राइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिल ईस्ट में सुपर पावर बन जाएगा।